सबसे पहले मैं अपनी मैसी pantry आपके साथ शेयर करती हूँ एंड इस वीडियो में बहुत सारे टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी। कौन से ऐसे organizer है जिसको आपको बाय नहीं करना चाहिए, कौन से अच्छे हैं वो भी शेयर करूँगी एंड ए टू जेड सारी चीज़ें मैं आपके साथ कवर करूँगी in this video. First I am going to share my favourite organizer. So ये organizer मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि आपने कमेंट किया था जब भी आप कोई भी organizer यूज़ करते हो तो हमारे साथ शेयर करें। ज़रूर मैं हमेशा शेयर करती हूँ एंड आज भी करूँगी। ये organizer मैंने Costco से ऑर्डर किए हैं ऑनलाइन। आप स्टोर में भी चेक कर सकते हो, I think store में अवेलेबल नहीं है बट ऑनलाइन आप ख़रीद सकते हो। सो, इसमें ऐसे organizer हैं। इसको मैंने दोबारा क्यों लिया, क्योंकि मेरे पास ऐसे टू थ्री कंटेनर्स ऑलरेडी है जिसको मैं एटलीस्ट सिक्स ईयर से यूज़ कर रही हूँ, कभी भी उसे कुछ नहीं हुआ, इसलिए मैंने इसको दोबारा ख़रीदा है क्वांटिटी में। एक बॉक्स में आपको नाइन कंटेनर्स मिलेंगे डिफरेंट साइजेस में। इसको आप प्रेस करके बंद कर सकते हो, प्रेस करके ओपन कर सकते हो एंड इस पे आप स्टैक भी कर सकते हो। इसको यूज़ करने से पहले मैं इसे अच्छे से वॉश करूँगी एंड ड्राई करूँगी। इसके सारे पीसेस जो है वो सेपरेट हो जाते हैं। ऐसे आप सेपरेट करके हर एक चीज़ को अच्छे से क्लीन कर लें एंड ड्राई कर लें, जो मैंने कल कर लिया था। This is requested video. Thanks Mandeep, Navneet and Divya for requesting this video. I hope you will enjoy watching this video. Pantry को मैंने एम्प्टी कर दिया है, अब मैं इसे क्लीन करूँगी। क्लीन करने के लिए मैं विनेगर यूज़ करती हूँ जो मैंने घर में ही बनाया है। इसमें मैंने सोप ऐड किया है। आप पूछते हो कि मैं क्या यूज़ करती हूँ क्लीनिंग में, आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो जो आपको अच्छी लगती है। मैं नेचुरल चीज़ें ज़्यादा यूज़ करती हूँ। इसे अब मैं अच्छे से क्लीन कर दूँगी एंड फिर मैं इसे ड्राई होने को छोड़ दूँगी। तब तक मैं और चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करूँगी। मेरे organizer भी ड्राई हो चुके हैं। अब मैं इन्हें सभी चीज़ों को फिल करूँगी जो जो मैं अपनी pantry में रखती हूँ। तो आप देख सकते हो कि कैसे चीज़ें मैं स्टोर करती हूँ। पहले जो भी मेरी दालें हैं बहुत सारी मैं ऑर्गेनाइज़ करूँगी, फिल करूँगी इन कंटेनर्स में। मैंने मीडियम साइज़ कंटेनर यूज़ किए हैं दालों के लिए। आप देख सकते हो कि ब्लैक चने थे 1.8। इस कंटेनर में आप टू पाउंड्स तक चीज़ें स्टोर कर सकते हो।
अब मैं लार्ज साइज़ के कंटेनर यूज़ करूँगी dry fruits के लिए। ये ड्राई फ्रूट का बैग है 1.36 केजी का। आप देख सकते हो कि ये कितना होल्ड करते हैं। ये अदर साइज़ है, ये भी काफ़ी लंबा है, इसमें आप स्पगेटी रख सकते हो, लज़ानिया रख सकते हो। इस कंटेनर में पूरा पैकेट आ जाता है एंड अच्छे से ढक्कन भी बंद हो जाता है, ब्रेक नहीं होता कुछ भी। सो इसका साइज़ परफेक्ट है। इन कंटेनर्स में आप किसी भी तरह का ड्राई फ्रूट स्टोर कर सकते हो। इसमें मैं शुगर स्टोर करूँगी क्योंकि ये एयर टाइट कंटेनर्स हैं। इसमें आप दालें, pasta, whatever you like to keep, you can organize in these containers. And ये कंटेनर भी बहुत अच्छे हैं जी, मैंने वॉलमार्ट से लिए थे। ये भी एयर टाइट कंटेनर्स हैं, इसे भी मैं सिक्स ईयर्स से यूज़ कर रही हूँ, अभी तक अच्छे हैं। पहले मैं दालें स्टोर करती थी इसमें, अब मैं अदर dry fruits इसमें स्टोर करूँगी लाइक किनुआ।
गार्बेज निकला है गाइस। ऐसे जो प्लास्टिक के होते हैं ना, जो आते हैं पैकेजिंग, ये मेरे पास बहुत है, इनको मैं निकालूंगी एंड मैं आपके साथ ये शेयर करूंगी। ऐसे जो होते हैं ना, ऐसे, ये लुक एट this, ये टूट गया। सो, ऐसे कभी भी मत लें क्योंकि मेरे साथ एक्सपीरियंस हुआ है, मैंने ऐसे यूज़ किए थे एंड मैंने अमेज़न से लिए थे। सो, ऐसे अच्छे नहीं हैं। सो, ये टूट जाते हैं जब आप बार बार इसे अप डाउन करते हो ना, सो तो ये टूट जाते हैं, इसीलिए मैं लाइक करती हूँ ये वाले। ये है बिहाइंड का सीन गाइस, बहुत खिलारा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं सॉर्ट आउट कर रही हूँ। स्पाइसेस के मैं ऐसे स्टील के कंटेनर भी यूज़ करती हूँ एंड फिर जो एक्स्ट्रा होता मैं ऐसे रख लेती हूँ, इससे फिर बाद में रिफ़िल कर देती हूँ। एंड आपने पूछा था कि ये मैंने कहाँ से लिया है, ये मैंने एशियन स्टोर से लिया था।
एवरीडे कुकिंग की स्पाइसेस लाइक गरम मसाला, हल्दी, मिर्च, वो भी मैं स्टील के कंटेनर्स में रखती हूँ, रिफ़िल कर लेती हूँ।
ऐसे ही मेरे पास स्टील के टू organizer हैं जो मैं इस organizer में रखती हूँ।
इसमें कभी भी सॉल्ट मत रखना, मैंने एक बार मिस्टेक की थी क्योंकि सॉल्ट से रस्ट लग जाता है। सो ये स्टेनलेस स्टील का है।
ये लेफ़्ट ओवर स्पाइसेस होते हैं जो मैं रिफ़िल करने के लिए रखती हूँ। इसके लिए मैं क्लियर कंटेनर यूज़ करती हूँ एंड इनको स्टोर करने के लिए भी मैं क्लियर कंटेनर ही यूज़ करती हूँ। कुछ चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए आप बास्केट्स यूज़ कर सकते हो। ये बास्केट्स मैंने dollarama से ली थी। dollarama से आपको बहुत सारे organizer मिल जाते हैं। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैंने ऑर्गेनाइज़ कर ली है। जल्दी से मैं अपनी pantry सेट करूँगी। ये है बॉटम की शेल्फ। मैं रखती हूँ एक बास्केट, बास्केट में रखती हूँ मैं सारे टिश्यू पेपर। ये कंटेनर मैंने अमेज़न से लिया था, इसमें मैं ऑल पर्पज़ फ्लावर स्टोर करती हूँ।
इस पे मैं एक बास्केट स्टैक करूँगी एंड अभी भी मेरे पास बहुत सारी स्पेस है। ये स्पाइसेस का बॉक्स रखूँगी। ये क्लियर बॉक्स है, इजीली सब कुछ दिखता है एंड मैंने पेपर पे भी सारा कुछ लिखा है इसमें क्या है। ऊपर भी कुछ चीज़ें आप स्टैक कर सकते हो। सो मैं एक बास्केट रखूँगी। मेरे पास एक और कंटेनर है लाइक दिस। सो इसमें मैंने एक्स्ट्रा चीज़ें रखी हैं, इसको मैं इसके साथ रखूँगी। इसमें भी बहुत सारी चीज़ें आप स्टोर कर सकते हो। इसके ऊपर भी एक बास्केट मैं स्टैक कर दूँगी। बास्केट्स बहुत अच्छी है जी, मैंने dollarama से ली थी। सो लुक एट दिस, यहाँ भी अभी स्पेस है। यहाँ ये है एक हैंडल um, जिससे ये होल्ड होती है शेल्फ। सो इसको भी मैं कवर करूँगी। इसको कवर करने के लिए ये है ग्रेट ऑप्शन। सो ये मैंने लिए थे dollarama से। इसमें आप अपने बच्चों के स्नैक्स रख सकते हो। सारी स्पेस मैंने यूज़ कर लिया है। बहुत सारी चीज़ें ऐसे आप ऑर्गेनाइज कर सकते हो। शेल्फ को ऑर्गेनाइज करूँगी। पे आप अपनी चीज़ें स्टैक कर सकते हो। सो ये शेल्फ भी हो गई है done. I have still empty container, I will use later. इसमें रखती हूँ राइस।
नाउ मैं स्टैकेबल organizer यूज़ करूँगी। ये मैंने dollarama से लिए थे। इसमें मैं अपने बच्चों के स्नैक्स रखती हूँ। इसमें आप ओटमील रख सकते हो, इजी टू ग्रैब होते हैं।
मैं आपके साथ एक चीज़ शेयर करना चाहती हूँ। अगर आप बिगिनर हो, सीखना चाहते हो कि कैसे चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करना है, रिसाइकल से स्टार्ट करें। मैंने भी रिसाइकल से स्टार्ट किया था, जैसे पास्ता बॉटल्स होती है, आप उसे वॉश करके यूज़ कर सकते हो। सो, ऐसी चीज़ों से जब आप स्टार्ट करते हो तो बहुत कुछ लर्न करते हो। Bag organizer from Dollarama and Dollarama की वीडियो भी ज़रूर चेक करना, dollarama से भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं।
ये कंटेनर मैंने लिया था dollarama से, ये भी dollarama से लिए हैं। ये बहुत अच्छा कंटेनर है।
अब मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो ऐसे मसाले होते हैं इनको मैं कैसे ऑर्गेनाइज़ करती हूँ। जैसे मैंने आपके साथ शेयर किया है कि आप रिसाइकल से भी स्टार्ट कर सकते हो, बट मैं लेकर आई हूँ ये क्लियर जार। मुझे था कि एक ही स्टाइल में मुझे मिले, सो ये आप dollarama से ले सकते हो। इसको मैं अच्छे से वॉश करके ड्राई करके इसमें स्टोर करूँगी। तो ऐसे स्टोर करती हूँ मैं ऑल टाइप ऑफ मसालास एंड इसके ऊपर मैं लगा दूँगी ऐसे लेबल्स। ये पेपर लेबल्स हैं, बट लेटर ऑन मैं इस पर चॉक लेबल्स लगाऊंगी जो मुझे अभी तक नहीं मिला dollarama में। All dry fruits and spices मैंने आपके साथ शेयर कर दी कि कैसे स्टोर करती हूँ। और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैं अपनी हर्ब्स कैसे रखती हूँ।
Pantry का डोर है, इसके लिए मैंने ये organizer यूज़ किया है, ये मैंने अमेज़न से लिया था। इसमें मैं रखती हूँ अपनी herbs like oregano, basil. So इसमें सारी चीज़ें अच्छे से organize हो जाती हैं लाइक this. एंड ऐसे ही मेरे पास टू है, एक मैंने ऊपर यूज़ किया है एंड एक नीचे। ये इजी एक्सेस है, कोई भी हर्ब्स आपको यूज़ करनी है सो मैं इसमें रखती हूँ।
मैं आपको अपनी pantry का टूर दूंगी, दिखाऊंगी कैसे सारी चीज़ों को मैंने organize किया है एंड मेरी pantry में क्या क्या है। से स्टार्ट करते हैं। कॉर्नर में सारी एक्स्ट्रा फॉइल्स हैं, एक्स्ट्रा स्ट्रॉ एंड बास्केट में ऐसे पास्ता रखती हूँ, इजी एक्सेस है। इस कंटेनर में कुछ नहीं है, एक्स्ट्रा ऑयल एंड केचप है। बास्केट में कुछ टाइप ऑफ फ्लावर्स हैं। सेकंड शेल्फ पे मैंने ऑल टाइप ऑफ दालें रखी हैं जो एवरी डे हम यूज़ करते हैं। ऑपोजिट साइड पे मैंने रखे हैं all type of dry fruits, lasagna, सवगेरी। सो ये सेकंड शेल्फ ऐसी दिखती है।
थर्ड शेल्फ पे मैंने रखे हैं कुछ dry foods and dry fruits and एक तरफ है sugar, macaroni, tea bags, crackers and कुछ कंटेनर्स अभी भी एम्प्टी हैं। Other side boondi, chia seed, quinoa, dates, cranberry, blueberry, सेवियाँ, figs, cashew, pasta and desi ghee. देसी घी मैं घर में ही बनाती हूँ, अगर वीडियो देखना चाहते हो तो click on top to watch that video. उसमें मैंने पिन्नी की रेसिपी भी शेयर की थी। फोर्थ शेल्फ पे मैंने रखा है राइस, ओटमील, कुकीज़, पैनकेक का पाउडर एंड फ्रूट शुगर। फिर बच्चों के स्नैक्स हैं। अदर कॉर्नर में मैंने रखे हैं फूड कैंस एंड सारे मसाले, जो चाट मसाला होता है, सम सीड्स हैं, cubes, raisins, sesame seeds, coconut powder, this type of seeds हैं यहाँ पे। नेक्स्ट शेल्फ पे मैंने रखे हैं कॉर्नर में kitchen towel, all purpose flour. On a top मैंने एक रखी है बास्केट, इसमें मैं एवरी डे स्पाइसेस रखती हूँ रिफिल करने के लिए, लाइक चिल्ली, टर्मरिक। ये इजी होता है जहाँ से ग्रैब करके आप कोई भी चीज़ अपनी रिफिल कर सकते हो, इजी एक्सेस होता है। इसके साथ मैंने रखा है जो organizer dollarama से लिया था, इसमें आप अपने बच्चों के पॉपकॉर्न, फ्रूट पाउचेज, स्नैक्स, ओटमील कुछ भी रख सकते हो। साथ में कुछ बास्केट्स है जिसमें एक्स्ट्रा ग्रॉसरी है एंड इस बॉक्स में मैं नई ग्रॉसरी रखती हूँ जब लेकर आती हूँ। एंड और भी बहुत सारे स्टोरेज मैंने बनाए हैं। कॉर्नर में आप स्पाइसेस का बॉक्स देख सकते हो। इस बॉटम शेल्फ पे मैंने सारी रिफिल की चीज़ें रखी हैं।
ये है क्विक व्यू सारी pantry का कि कैसी दिखती है सारी pantry before and after.
So thank you for requesting this video Mandeep and Navneet and Divya for organization. आप चाहते थे कुछ ना कुछ मैं ऑर्गेनाइज करूं एंड डेकोरेट करूं। सो बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं, सो स्टे ट्यून रहना। एंड मैं दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया करती हूँ कि आप इतनी सपोर्ट करते हो, प्यार करते हो। बस ऐसे ही अपने लवली लवली कमेंट छोड़ते रहें एंड रिक्वेस्ट करते रहें, प्यार करते रहें। आप मुझे फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम, टिकटॉक एंड अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया कर सकते हो। अगर कोई भी नया मुझे देख रहा है, welcome to my channel, don't forget to subscribe to my channel. And मैं होप करती हूँ कि आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। मैंने सारे अपने सीक्रेट टिप्स आपके साथ शेयर किए हैं। एक टिप और शेयर करना चाहती हूँ, जब भी आप ऑर्गेनाइज करना स्टार्ट करना चाहते हो तो साइकिल से कर सकते हो। मैंने भी अपनी लाइफ ऐसी ही स्टार्ट की थी एंड इससे आप बहुत कुछ सीखते हो। जब आप रिसाइकल से भी नहीं कर पाओगे तो आप जैसे महंगे भी कुछ चीज़ें ले लें तब भी नहीं कर पाओगे। सो स्टार्ट करें रिसाइकल से, आप बहुत सारी चीज़ें सीखोगे, बिलीव मी। सो अब मैं मिलूंगी आपको अनदर कमिंग वीडियो में। अंटिल देन ठीक है guys, love you and bye.